नमस्कार, आप देख रहे हैं नाइन Tak Bihar. ये जो तस्वीर देख रहे हैं घूसखोरी की तस्वीर है। बता दें कि सरकारी नौकर भी अब बेईमानी का कसम खाकर कुर्सी पर बैठे हैं। भाई साहब, पैसा फेंको, तमाशा देखो। गरीब किसान मजदूर हलकान है, परेशान है, छोड़ने का नाम नहीं ले रहे ये भ्रष्टाचारी। बचा कुचा धन भी लूट कर बना रहे हैं उन्हें भिखारी। आपको बता दें कि सरकारी हर दफ्तर में घूस लेना देना मना है लिखा हुआ साफ साफ दिख जाएगा। भ्रष्टाचारी घूस लेकर इस पाप की दौलत को लालची तरसते नजर आ जाएंगे। छोटे छोटे सरकारी नौकर भी अब खाने लगे हैं घूस। मिडिल क्लास परेशान है और गरीब का निकल चुका है जूस। तो आपको बता दें कि यह वीडियो कहाँ की है। बिहार में रिश्वतखोरी थमने का नाम नहीं ले रहा है। रोजाना किसी न किसी सरकारी कार्यालय रिश्वत लेते का वीडियो या ऑडियो वायरल हो रहा है। वीडियो ऑडियो जो वायरल हो रहा है वह रेणु कुमारी बताई जा रही है। वहीं आज फिर सिवान जिले के हसनपुरा प्रखंड के अंचल कार्यालय से एक वीडियो और ऑडियो सामने आया है, जिसमें यह ऑपरेटर रिश्वत लेती साफ नजर आ रही है। वही ऑडियो में बात भी कर रही है कि थोड़ा और मनी बढ़ाइए। अब आप इस मामले को समझिए, आखिरकार यह ऑपरेटर किसके इशारे पर रिश्वत ले रही है, आखिर ये किसके बदौलत ये रिश्वत लेकर धांधली कर रही है। रिश्वत लेकर ज़मीन के कागजात भी इधर उधर अंचल कार्यालय में करने की बात सामने आती रही है। आपको बता दें कि रिश्वत खोरी से ही बढ़ा है ज़मीन का विवाद। इस वायरल वीडियो के बाद कई तरह के सवाल खड़े होने लगे। बता दें कि रिश्वतखोरी से ही रोज़ाना ज़मीनी विवाद में मारपीट व हत्याएं हो रही हैं और उसके बावजूद भी अंचल कार्यालय में खुलेआम धांधली चल रही है और यही धांधली का कारण है कि हत्या और मारपीट हो रहा है। हालांकि यह देखना होगा कि वायरल वीडियो के बाद ऑपरेटर पर क्या कार्रवाई होती है या नहीं होती है, ये समय बताएगा। क्या कहते हैं इस पूरे मामले पर सीओ? इस पूरे मामले पर हसनपुरा के सीओ प्रभात कुमार का कहना है कि मामला संज्ञान में आया है, जांच कर दोषियों की पर कार्रवाई की जाएगी। तो आपको बता दें कि जिस तरह से ये लगातार इस तरह के जो वीडियो और ऑडियो वायरल हो रहे हैं, कम से कम इन अफसर को कड़ी से कड़ी सज़ा तो इन लोगों को ज़रूर देनी चाहिए जो इस तरह के भ्रष्टाचार करके एक बड़ा जख्म समाज को दे रहे हैं। अब देखना यह है कि क्या इस रिश्वतखोर ऑपरेटर पर कार्रवाई होती है या नहीं, ये तो समय बताएगा। हालांकि ऐसे कई मामले आए जिसके फाइलें धूल फाँक रही हैं और कहीं ना कहीं कुछ नहीं होना ही दर्शाता है कि भ्रष्टाचार चरम सीमा पर बढ़ गया है।
पीएम किसान वाला शायद अभी चल नहीं रहा है, चलेगा हम कर देंगे।
देखिए रिपोर्ट।
हो जाएगा। कितना दिन में?
हाँ हाँ?
कितना दिन में?
अभी पीएम किसान वाला साइड चल नहीं रहा चलेगा तो हम कर देंगे। तीन पे है मेरे पास तीनों को करना है।
ठीक है।
पीएम किसान वाला साइड अभी चल नहीं रहा है तो चलेगा हम कर देंगे।
हो जाएगा। कितना दिन में?
हाँ हाँ?
कितना दिन में?
अभी पीएम किसान वाला साइड चल नहीं रहा चलेगा तो हम कर देंगे। तीन पे है मेरे पास तीनों को करना है।
ठीक है।